जो कुछ इंसान में से निकलता है वही इंसान को नापाक करता है। आज की तिलावत मुक़द्दस मरकुस की इंजील उसका सातवां बाब चौदहवीं आयत से लेकर तेईसवीं आयत तक। और फिर हजूम को पास बुलाकर उनसे कहा कि तुम सब मेरी सुनो और समझो, कोई चीज़ बाहर से आदमी में दाखिल होकर उसे नापाक नहीं कर सकती, मगर जो चीज़ें आदमी में से निकलती हैं वही उसे नापाक करती हैं। जिसके सुनने के कान हों वो सुन ले। और जब वो हजूम के पास से घर में गया तो उसके शागिर्दों ने उससे उस तमसील की बाबत पूछा और उसने उनसे कहा, क्या तुम भी ऐसे बेसमझ हो? क्या तुम नहीं समझते कि कोई चीज़ जो बाहर से आदमी के अंदर जाती है उसे नापाक नहीं कर सकती, इसलिए कि वो उसके दिल में नहीं बल्कि पेट में जाती है और जाए ज़रूर में निकल जाती है। यूँ सब खाने की चीज़ें पाक ठहरा कर उसने फिर कहा, जो कुछ इंसान में से निकलता है वही इंसान को नापाक करता है, क्योंकि अंदर से यानी इंसान के दिल से बुरे इरादे निकलते हैं, यानी हरामकारियाँ, चोरियाँ, खून रेज़ियाँ, ज़नाकारियाँ, लालच, बदियाँ, मुकर, शहवत परस्ती, बदनज़री, कुफर गोई, नखुवत, हमाकत, ये सब अंदरूनी बुराइयाँ निकल कर इंसान को नापाक करती हैं। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की ख़ास बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन।
बाप और बेटे और रूहुल कुद्स के नाम से आमीन। खुशपुर से Eric Sylvester आज की तिलावतों पर ध्यान व ज्ञान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है।
खुदा बाप की मोहब्बत से भरपूर ईमानदारों, आज की पहली तिलावत मलूक की पहली किताब के दसवें बाब से ली गई है। अजीज़ो, दाऊद बादशाह के बाद उसका बेटा सुलेमान बादशाह तख्त ताज संभालता है। इस बाब में वो इंतहाई अजीम नज़र आता है। यहाँ पर ज़िक्र की गई हर चीज़ उसकी अज़मत, शान शौकत और हिकमत को वाज़े करती है। उसने खुदा से हिकमत मांगी और खुदा ने उसे हिकमत अता की। उसकी सखावत के बारे इतना तहरीर नहीं किया गया, ताहम मैं समझता हूँ यकीनन उसकी दौलत, दस्तरखान और बुतात से बहुत से लोग परवरिश पाते होंगे। सुलेमान बादशाह अपनी दौलत और हिकमत में सारे बादशाहों पर फ़ौकियत रखता था। उसकी हिकमत का चर्चा दूर दूर तक था। इसीलिए सबा की मलका उसकी हिकमत की शोहरत सुनकर यरूशलेम आई थी। ये इंतहाई अहमियत का हामिल वाक़या है जो इस किताब की ज़ीनत है। वो मुश्किल सवालात के साथ आती और मुतमईन होकर जाती है। मैं समझता हूँ कि इंसानी ज़िंदगी में सवाल करने या सवाल पूछने के लिए जुर्रत, दलेरी और ज़िंदा दिली चाहिए और जवाब देने के लिए ईमानदारी और तहम्मुल का होना ज़रूरी है। हमारे यहाँ सवाल करने वाला एहसास कमतरी में मुब्तला होता है कि अगर मैंने पूछा तो दूसरा या दूसरे क्या ख्याल करेंगे कि इसका इल्म इतना हल्का है। और बाज़ औक़ात जवाब देने वाला एहसास बरतरी का शिकार होता है कि मैंने अगर इसको जवाब दे दिया तो मेरे पास बाकी क्या बचेगा।
लेकिन सवाल जवाब से दोनों के इल्म में इज़ाफ़ा होता है और दोनों को नफ़ा ही नफ़ा होता है, नुकसान नहीं। और वैसे भी सवाल करने वाला आगे बढ़ने की तमन्ना दिल में रखता है, उसकी कदर करनी चाहिए। वैसे भी मैं देखता हूँ हमारे समाज में सादा दिल, सादा ज़ुबान, संजीदा, पाकीज़ा, हिकमत से भरपूर और अंदर से मज़बूत शख्स को पहचानने वाली आँखें बहुत कम हैं। सबा की मलका निजात की गरज से नहीं आई थी, वो सुलेमान की हिकमत सुनने को आई थी ताकि उससे सीखे और हिकमत अमली इस्तेमाल करके अपनी ममलकत पर बेहतर तौर पर हुकूमत कर सके। वो सोना, चांदी, हीरे जवाहरात, कीमती मसाला जात और दीगर चीज़ें लेकर आई थी। सुलेमान बादशाह ने उसे और उसके हमराहियों को खुश आमदीद कहा। सबा की मलका अमारात, महलों का साजो सामान, आराइश ज़बाइश, दस्तरखान पर रोज़ाना अफराद से मुहैया की जाने वाली अशिया और सबसे बढ़कर दीनदारी और खुदा परस्ती से मुतासर हुई, क्योंकि ये उसकी अफजल सिफ्त थी। मलका ने उस सीढ़ी को जिससे वो खुदावंद के घर को जाता था देखा तो उसके होश उड़ गए। उसने इकरार किया कि सब मेरी तवक्कुआत से बहुत बढ़कर है। खुश नसीब हैं तेरे लोग और खुश नसीब हैं तेरे ये मुलाज़म कि तेरी हिकमत सुनकर उनकी हिकमत बढ़ती है। मलका ने खुदा को मुबारक कहा कि जिसने सुलेमान बादशाह को हिकमत और दौलत दी है ताकि अदलो इंसाफ से हुकूमत करे।
अज़ीज़ सामाईन, आज की पाक इंजील मुक़द्दस मरकुस के मुताबिक इंजील के सातवें बाब से ली गई है, जहाँ खुदावंद यसू मसीह लोगों को फिर बुलाकर उनसे कहने लगा कि तुम सब मेरी सुनो और समझो। बाज़ औक़ात लोग सिर्फ सुनते ही हैं, उसे समझते नहीं। बाज़ बगैर सोचे समझे बातें सुनते, बनाते और करते चले जाते हैं और उनका काम भी यही होता है और इसमें वो माहिर भी होते हैं। लेकिन खुदावंद यसू मसीह हमारी तवज्जो मरकूज़ करता है कि सुनना भी ज़रूरी है और वो बगौर सुनना और उसे समझना भी ज़रूरी है, ताकि बात को बाखूबी और बेहतर समझा जाए। खाना हमें नापाक नहीं करता, क्योंकि वो बाहर से इंसान के अंदर दाखिल होता और ख़ारिज हो जाता है, बल्कि हमारे अंदर दिलों में पैदा होने वाले बुरे जज्बात व ख़यालात, बुरे अक़वाल व अफ़आल और ख़राबी ही हमें नापाक करते हैं, कोई दूसरी चीज़ नहीं। इसलिए अपने दिलों की नापाकी को धोना चाहिए और इंसान बज़ाते ख़ुद ही ये कर सकता है। खुदावंद यसू मसीह ने लोगों को जो तालीम दी थी वो अलैदगी में अपने शागिर्दों को समझाई, तो उसके शागिर्दों ने उससे उस तमसील की बाबत पूछा। उसने उन्हें उनकी कुंद ज़हनी पर झिड़का और उनके सामने हकीकत को खुलकर बयान किया ताकि वो अच्छी तरह समझ जाएं और ईमान लाएं। जो कुछ आदमी में से निकलता है वही उसे नापाक करता है। सारी शरारत इंसान के बातन से निकलती है। मुक़द्दस मत्ती के मुताबिक इंजील के पंद्रहवें बाब की उन्नीसवीं आयत में पांच बातों का जिक्र है।
मुक़द्दस मत्ती के मुताबिक इंजील में एक बात है जो मुक़द्दस मरकुस में नहीं, झूठी गवाहियाँ। मुक़द्दस मरकुस के मुताबिक इंजील में बारह बातें हैं जिनका ज़िक्र है। उनमें से सात बातें हैं जिनका ज़िक्र मुक़द्दस मत्ती के मुताबिक इंजील में नहीं। खुदावंद यसू मसीह ने बताया है कि सब बुरी बातें आदमी के अंदर से निकलती हैं। ये इंसान को खुदा और अपने हम जिन्स इंसान से दूर ले जाती हैं। इसलिए हमें अपने बातन को पाक और साफ रखना चाहिए ताकि हमारा ज़ाहिर भी पाक और साफ हो। आएँ आज खुदा से दुआ करें कि वो हमें भी सुलेमान की तरह हिकमत और दनाई अता करे और नेकी और पाकीज़गी की ज़िंदगी बसर करने की तौफीक बख्शे। मसीह खुदावंद के वसीले से। आमीन।